Hello friends, welcome back to my channel. तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 451। The point on the curve y square equal to four x which is nearest to the point this. मतलब इसने कहा है कि जो भी ये पॉइंट है, जो भी हमारा आंसर होगा वो इस पर होगा, तो मतलब वो पॉइंट इसको तो सेटिस्फाई करेगा। मतलब y की वैल्यू टू और x की वैल्यू अगर वन रख दो तो इसको सेटिस्फाई कर रहा है, ठीक है। Y की वैल्यू माइनस टू और x की वैल्यू वन रख दो तो सेटिस्फाई कर रहा है, और जीरो जीरो रखूँगी तो वो भी सेटिस्फाई, मतलब इन तीनों में से कुछ भी हो सकता है। तो सबसे पहला तरीका तो यही होना चाहिए था कि पॉइंट उठा करके मुझे देखना है कि पॉइंट ऑन द कर्व ही उसने पूछा है ना, बट वो क्या है इसके सबसे पास में है। तो सबसे पहले हम क्या ट्राई करेंगे इसमें कि पॉइंट को उठा करके इसमें पुट करके देखते हैं कि अगर इसमें सेटिस्फाई करता है तो उसके होने के चांसेस हैं हमारा आंसर, ठीक है। तो अब तीनों ही यहाँ पर सेटिस्फाई कर रहे हैं इसको, तो यानी तीनों में से कोई ना कोई पक्का एक आंसर होगा ही होगा, ठीक है। तो which is nearest to the point this, तो यहाँ पर क्या कह रहा है कि जो भी ये कर्व है इसके ऊपर हमने कोई पॉइंट है वो निकालना और वो क्या है इस पॉइंट के पास में, मतलब कुछ इस तरीके से है। मान लो ये कर्व है, इस कर्व के ऊपर ये कोई पॉइंट है, ठीक है, और ये पॉइंट जो है वो टू, ये पॉइंट है टू वन, ठीक है, ये कोई पॉइंट है टू वन, और ये जो पॉइंट है इस कर्व के किसी एक पॉइंट के सबसे पास में, इसके से, इससे भी इसकी दूरी है, इससे भी दूरी है, इस पॉइंट से भी इसकी दूरी है, बट इस पॉइंट के सबसे पास में जो पॉइंट है इस कर्व के ऊपर वो वाला पॉइंट हमें ढूंढ करके बताना है, ठीक है। तो मतलब इस पॉइंट और कर्व के ऊपर उस पॉइंट की, मान लो पी पॉइंट है, कर्व के ऊपर उस पॉइंट की और इस पॉइंट की जो डिस्टेंस है वो मिनिमम होनी चाहिए, यही तो है इनडायरेक्टली बात कि वो क्या होनी चाहिए, मिनिमम होनी चाहिए। तो हम क्या कहते हैं कि इसने कहा है कि ये वाला पॉइंट तो टू वन है और ये वाला पॉइंट इसके ऊपर जो कोऑर्डिनेट, मतलब कर्व के ऊपर किसी भी पॉइंट के कोऑर्डिनेट एक्स वाई ही होंगे, और ये पॉइंट है हमारा टू वन, तो डिस्टेंस क्या होगी, एक्स माइनस टू का whole square plus y minus one का होल स्क्वायर अंडर रूट। जब और हमें कहना है कि ये जो डिस्टेंस है वो मिनिमम होगी, नियरेस्ट होना चाहिए ना पॉइंट, तो नियरेस्ट होगा तो डिस्टेंस मिनिमम होनी चाहिए। तो क्या होगा कि ये जो है मिनिमम होना चाहिए। तो हम क्या करते हैं, अगर रूट में हम इसको d y by d x हम निकालते हैं, मतलब इसके हमारा फंक्शन हो गया, इसका डिफरेंशिएशन करना है, तो अगर हम रूट में इसका डिफरेंशिएशन करेंगे तब तो ये क्या हो जाएगा, थोड़ा प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। तो अगर किसी भी चीज़ का अगर y है, ये मिनिमम वैल्यू या मैक्सिमम वैल्यू रखता है, तो वाई स्क्वायर भी मैक्सिमम मिनिमम या मैक्सिमम ही रखेगा, मतलब ये मिनिमम तो ये भी मिनिमम, ये मैक्सिमम तो ये भी मैक्सिमम। तो यहाँ से रूट से बचने के लिए हमने दोनों साइड में स्क्वायर कर दिया। क्यों? क्योंकि अगर डी स्क्वायर मिनिमम रखेगा तो डी भी मिनिमम ही रखेगा, ठीक है, तो उसमें कोई दिक्कत है नहीं। तो हमें पता था y square is equals to four x है, y square equal to four x है, तो एक्स की वैल्यू क्या होगी, वाई स्क्वायर अपॉन फोर। तो यहाँ से एक्स की वैल्यू हमने निकाल ली, y, y square upon four पता चल गया, तो एक्स की वैल्यू रख दी वाई स्क्वायर अपॉन फोर, ठीक है। तो अब ये पूरा फंक्शन हो गया वाई की टर्म्स में, क्योंकि अगर x की वैल्यू, अगर y की वैल्यू निकालोगे तो रूट में जाएगी, तो फिर यहाँ रूट में आएगा, वो थोड़ा दिक्कत कर सकता है, तो इसलिए हमने x की वैल्यू निकाल ली और इसमें पुट कर दी ताकि हम रूट से बचते रहें, ठीक है। तो इसको मैंने डी स्क्वायर को z मान लिया ताकि बार बार आप प्रॉब्लम में ना फंसो, ठीक है। तो x की value y square upon four रख दिया, इसका डिफ्रेंशिएशन कर दिया टू इंटू this, और फिर y square minus y square upon four minus two का दोबारा करोगे तो वाई स्क्वायर का टू वाई अपॉन में फोर एज इट इज आएगा। इसका differentiation two into y minus one, ठीक है। अब टू टू तो ये फोर कैंसिल हो गया, ठीक है, वाई फोर की इंटू इधर कर दी एट, तो y square minus eight into y, तो ये आया हमारा y square minus eight into y, यानी ये रहा, ठीक है, अपॉन में फोर, ये वाला फोर नीचे, ठीक, two into y minus one या फिर two y minus two, two y minus two, four के इंटू इधर हो जाएगी तो फोर टू जेट, फोर टू जा सिक्सटीन, तो ये सिक्सटीन हो जाएगा। या फिर ऐसे ही कर लो इसको, वाई के इंटू इसमें कर दी तो ये हो गया, और ये होगा हमारा फोर अभी ऐसे ही रख रखा है, ठीक है, तो फोर टू जा एट तो ये plus eight y, four two जा एट तो ये माइनस एट हो जाएगा, सॉरी सिक्सटीन बोल रही थी मैं, ये माइनस एट हो जाएगा, इससे cancel y cube minus eight आ गया। तो अगर इसे इसमें फॉर्मूला अप्लाई करोगे तो y minus two y square plus two y plus four आएगा। तो ये हमारा क्या था, ये हमारा वाई डैश था, मतलब d y by d x था ये हमारा, तो इसको जीरो रखेंगे तो वाई की वैल्यू टू आ जाएगी। अब y की वैल्यू टू आ गई है, तो अब मैं क्या करती हूँ, ये जो फंक्शन था इसका डबल डिफरेंशिएशन कर लेते हैं, ठीक है। एक बार डिफरेंशिएशन करने पर तो सॉल्व करने के बाद हम यहाँ तक पहुँच गए, तो अगर इसका दोबारा डिफरेंशिएशन करेंगे तो थ्री वाई स्क्वायर आएगा, और y की वैल्यू क्या आई है, टू आई है, इससे तो इमेजिनरी मिलेंगे, इमेजिनरी हमें लेना नहीं है। y की वैल्यू अगर टू यहाँ रखते हैं तो डबल डिफरेंशिएशन हमारा पॉजिटिव आ रहा है, अगर डबल डिफरेंशिएशन पॉजिटिव आ रहा है इसका मतलब जो हमारी डिस्टेंस होगी वो मिनिमम होगी, ठीक है। डिस्टेंस क्या होगी, मिनिमम, डी स्क्वायर मिनिमम होगा, डी स्क्वायर यानी डी भी मिनिमम, अगर डी स्क्वायर मिनिमम है तो ये भी मिनिमम ही होगा, ठीक है। तो y की वैल्यू टू है तो y square equal to four by four x था, y की वैल्यू टू आ रही है तो x की वैल्यू वन आएगी, तो मुझे पता चल गया वन टू मेरा पॉइंट हो गया, ठीक है। तो वन टू क्या हो जाएगा मेरा, वो पॉइंट हो जाएगा जिस पॉइंट जो कर्व के ऊपर होगा, वन टू मेरा वो पॉइंट होगा जो कर्व के ऊपर होगा, और इस पॉइंट से इस टू वन पॉइंट की जो डिस्टेंस है वो मिनिमम होगी, यही मुझे यहाँ पर बताना था। तो वन टू क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा, और वन टू जो है कर्व पर भी लाई करता है, ठीक है, तो वन टू इसका आंसर ए ऑप्शन हो जाएगा। देखते हैं इस क्वेश्चन में कह रहा है हमसे कि 27 की पावर कॉस टू एक्स और 81 की पावर साइन टू एक्स, इसकी मुझे मिनिमम वैल्यू बतानी है, ठीक है। तो क्या दिया है, 27 की power cos two x, eighty one की पावर इतना, 27 और 81 को 3 की पावर्स में लिखा जा सकता है, तो 27 को लिखा 3 की पावर 3, तो उस 3 की इंटू इससे, मतलब 27 को लिखा 3 की पावर 3 और उसकी पावर ये, और 81 को लिखा इतना, तो ये जो 3 और कॉस टू एक्स तो मल्टीप्लाई हो जाएगा, ऐसी 4 और ये मल्टीप्लाई हो जाएगा, बेस दोनों का सेम है, ये चीज़ मल्टीप्लाई में ही तो है, बेस सेम है तो दिस प्लस दिस लिख सकते हैं, तो ये आ गया हमारा। तो इस चीज़ की मैक्सिमम वैल्यू तभी हो सकती है या फिर मिनिमम वैल्यू तभी हो सकती है जब ये चीज़ मैक्सिमम मिनिमम हो, है ना। तो मुझे क्या निकालनी है, इसकी मिनिमम वैल्यू निकालनी है, तो ये इसकी अगर मैं मिनिमम वैल्यू रखूँगी तो 3 की पावर, तो मतलब कहने का ये है कि अगर इसकी मिनिमम वैल्यू रखेंगे तो ये पूरा भी क्या आएगा, मिनिमम ही आएगा। तो इसकी मिनिमम वैल्यू मैंने आपको बता रखी है, जब भी ये और ये सेम हो, चाहे ये दोनों एक्स हो, चाहे टू एक्स हो, चाहे थ्री एक्स हो, चाहे एक्स स्क्वायर हो, उससे ज़्यादा मतलब हमें है नहीं, बस ऐसा होना चाहिए a cos x plus A cos theta plus B sine theta, अगर ऐसा कहीं पर भी है तो उसकी मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू डायरेक्ट आपको ये लिखनी है, plus minus under root A square plus B square, plus वाली मैक्सिमम माइनस वाली मिनिमम, ठीक है। तो ये थीटा की जगह पर दोनों में टू एक्स टू एक्स से कोई दिक्कत नहीं है, ए और बी से मतलब है थ्री है और फोर है, ए और बी क्या है थ्री फोर, तो अगर यहाँ थ्री का स्क्वायर रखोगे फोर का स्क्वायर तो ये कितना आएगा फाइव आएगा, तो प्लस माइनस फाइव। तो अगर आप यहाँ पर इसकी जगह पर फाइव रखोगे तो थ्री की पावर फाइव तो हो जाएगा मैक्सिमम वैल्यू, ठीक है। और अगर इसकी जगह पे आप माइनस फाइव रखोगे तो थ्री की पावर माइनस फाइव जो हो जाएगा मिनिमम वैल्यू, थ्री की पावर माइनस फाइव का मतलब ये होगा यानी one by two forty three इसकी मिनिमम वैल्यू हो जाएगी, और थ्री की पावर फाइव यानी टू फोर्टी थ्री इसकी मैक्सिमम वैल्यू हो जाएगी। तो मिनिमम पूछ रहा था तो कौन सा ऑप्शन होगा, डी ऑप्शन इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है x greater than zero, x की वैल्यू तो होनी चाहिए जीरो से बड़ी, और x y equal to one है तो minimum value of x plus y हमें बतानी है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, जब भी एक चीज़ तो वही दो मल्टीप्लाई में वही दो प्लस में है, ठीक है, प्लस और मल्टीप्लाई देख लेना कि दो चीज़ों की मल्टीप्लाई दो चीज़ों का प्लस, ठीक है। तो उस केस में हमेशा क्या करना, A M is always greater than equal to G M. दो नंबर्स का जो अर्थमेटिक मीन, अगर मेरे पास एक्स और वाई दो नंबर है तो उनका arithmetic mean x plus y upon two होता है, ठीक है, is greater than equal to, और उन्हीं दोनों का जो ज्योमेट्रिक मीन होता है अंडर रूट एक्स वाई होता है, ठीक। तो ये मल्टीप्लाई प्लस मल्टीप्लाई प्लस रिलेशन पता चल जाता है। तो अंडर रूट एक्स वाई की वैल्यू तो वन है, तो एक्स वाई की जगह पे मैंने वन रख दिया तो ये कितना आ जाएगा, ये टू इधर चला गया है ना, तो x plus y is greater than equal to two x y, इसकी वैल्यू वन है तो टू इंटू वन, तो एक्स प्लस वाई क्या हो जाएगा greater than equal to two हो जाएगा। तो एक्स प्लस वाई की जो मिनिमम वैल्यू हो जाएगी वो क्या हो जाएगी, टू हो जाएगी। तो यहाँ पर हमारा क्या दे रखा है, मिनिमम ही पूछ रहा था वो एक्स प्लस वाई की, तो क्या हो जाएगी, सी ऑप्शन टू आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये वाले क्वेश्चन आपके मतलब के हैं नहीं, ये रीमन इंटीग्रे इंटीग्रल का है, रियल एनालिसिस का पार्ट है, आपका मतलब का है नहीं है, ठीक है। इसी तरीके से ये वाला क्वेश्चन भी आपके मतलब का नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, x की पावर एन अपॉन ए की पावर एन प्लस वाई की पावर एन अपॉन बी की power n equal to two दे रखा है, और ये जो कर्व है उसको ये वाली जो रेखा है बिंदु P पर स्पर्श करता है, तब बिंदु P के निर्देशांक क्या होगा। अगर मैं यहाँ पर n n n n power दे रखी, अगर इस n की वैल्यू मैं वन कर दूँ तो ये और ये सेम हो जाएंगे। मतलब अगर n की वैल्यू वन कर दी जाए तो ये वाला और ये वाला, मतलब ये जो कर्व है वो स्ट्रेट लाइन बन जाएगा इस टाइप की, तो उसमें तो ये दोनों के जो पॉइंट्स होंगे बिल्कुल सेम ही होंगे, है ना। दोनों के पॉइंट्स क्या होंगे, बिल्कुल सेम, मतलब जो पॉइंट इस पर लाई करेगा वही पॉइंट इस पर लाई करेगा, ठीक है। तो इसने कहा क्या था, वक्र रेखा को बिंदु P पर स्पर्श करता है, मतलब अगर मान लो एक कर्व ऐसे भी जा रहा है तो ये ऐसे स्पर्श कर रहा है, तो मतलब दोनों का एक ही कॉमन पॉइंट है। अब मैं यहाँ पर अगर देखूँ ए पॉइंट अगर हम देखें तो ए की वैल्यू है ए बी, तो अगर मैं एक्स की जगह पे ए रख दूँ वाई की जगह पे बी रखूँ तो टू आ रहा है। जो सिंपल सी बात यह है कि ये मेरा कोई कर्व जा रहा है और ये मेरी कोई लाइन जा रही है, ठीक है, दोनों क्या कर रहे हैं एक दूसरे को टच कर रहे हैं, तो ये कर्व जा करके इस पर टच कर, इस कर्व को ही लाइन टच करी तो एक कॉमन पॉइंट पर ही तो टच करेगी, वो कॉमन पॉइंट मुझे पता नहीं है, ठीक है, ऑप्शन में से कुछ भी हो सकता है। तो वो जो कर्व का वो जो पॉइंट होगा जो दोनों के लिए कॉमन होगा वो दोनों को सेटिस्फाई करता है। तो ए बी अगर मैं यहाँ पर ए रख दूँ, यहाँ पर बी रख दूँ तो टू आता है, और ऐसे ही अगर ए यहाँ रखूँ बी यहाँ रखूँ तो यहाँ पे भी टू, तो मतलब ए ऑप्शन हो सकता है सही। लेकिन अगर मैं उल्टा करूँ बी ए, अगर यहाँ बी रखूँ यहाँ ए रखूँ तब टू नहीं आएगा, यहाँ पर भी नहीं आएगा, ठीक है। तो वन वन रखूँ एक्स और वाई की जगह तब भी टू नहीं आने, आने वाला, और ये रखूँ तब भी टू नहीं आएगा। तो कह सकते हैं ए ही ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो अगर इस कर्व को ये लाइन टच कर रही है किसी पॉइंट पर तो वो जो पॉइंट है दोनों पर सेटिस्फाई कराना है, सिंपल। तो ए बी जो है दोनों को सेटिस्फाई कर रहा है। यहाँ पर क्या हुआ कि हमने एक पॉइंट लिया वो दोनों को सेटिस्फाई कर रहा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है। तो एकदम से क्वेश्चन हो जाएगा। तो ए बी जो था दोनों को ही सेटिस्फाई कर रहा था, तो ए ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इस क्वेश्चन में कह रहा है कि यदि x y equal to A square है and S is equals to इतना दे रखा है, जहाँ ए बी सी कॉन्स्टेंट है, तो ए, ए का निम्निष्ठ मान मतलब ए की मिनिमम वैल्यू हमें बतानी है, ठीक है, ए की मिनिमम वैल्यू। तो एस की वैल्यू हमें ये दे रखी है B square x plus C square y, ठीक है। तो ए की दे रखा है हमें, वाई की वैल्यू यहाँ से निकाली, ए स्क्वायर अपॉन एक्स रख दिया यहाँ पर, ए स्क्वायर अपॉन एक्स ये आ गया। अब इस ये हमारा एस आ गया, इसका differentiation with respect to x करते हैं तो एक्स का वन हो जाएगा, वन अपॉन एक्स का minus one upon x square हो गया। इसको हम जीरो रखेंगे क्योंकि D S by first differentiation को जीरो रखना है, तो जैसे ही जीरो रखोगे तो this is equals to zero, LCM ले लो तो ये क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर के इंटू यहाँ भी हो जाएगी, ठीक है। तो B square x square minus C square A square equals to zero, ये तो इधर जाके जीरो, तो B square x square equals to C square A square हो जाएगा। एक्स स्क्वायर की value C A square upon B square या फिर एक्स की value A C by B, plus minus भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, एक्स की वैल्यू क्या आएगी plus minus A C by B, ठीक है। अब मैं क्या करती हूँ, इसका d two S by d x square निकालते हैं। तो जब इसका डबल डिफ्रेंशिएशन करेंगे हम तो क्या होगा, किसका डबल डिफ्रेंशिएशन, भाई हमारे पास ये आया था B square minus C square upon C square A square upon x square, इसका डबल डिफ्रेंशिएशन हमने करना है। तो बी स्क्वायर तो कांस्टेंट है, इसका डबल डिफ्रेंशिएशन, इसका डिफ्रेंशिएशन तो जीरो हो गया, minus one upon x square C square A square constant है, minus one upon x square का हो जाएगा, माइनस तो माइनस का ही रहेगा, माइनस टू अपॉन एक्स की पावर थ्री, तो ये आ गया। अब x की वैल्यू अगर आप इसमें ए सी अपॉन बी रखोगे तब तो ये पॉजिटिव रहेगा, और अगर नेगेटिव वैल्यू रखोगे तो ये नेगेटिव, क्योंकि x की पावर थ्री है। अगर इसकी वैल्यू आप पॉजिटिव रखोगे तो पॉजिटिव मिलेगा, नेगेटिव रखोगे तो नेगेटिव मिलेगा। मुझे क्या चाहिए इसकी, मुझे तो इसकी मिनिमम वैल्यू रखनी चाहिए। तो अगर हम यहाँ पर ए सी पॉजिटिव वैल्यू रखेंगे तो ये ग्रेटर देन जीरो आएगा, ये ग्रेटर देन जीरो आता है तो क्या मिलेगा हमें, मिनिमम वैल्यू। यानी कि इस पर मिनिमम वैल्यू मिल रही है जब हम पॉजिटिव रखेंगे इसके अंदर ए सी बाई बी। तो अब क्या करना है, मिनिमम वैल्यू निकालना है। तो मुझे पता चल गया कि ए सी बाई बी अगर एक्स की वैल्यू रख दी जाए तो मुझे मिनिमम वैल्यू मिलेगी फंक्शन की। तो ये रहा मेरा फंक्शन, वाई की जगह पे क्या रख रखा है, ये रहा फंक्शन, ठीक है। तो एक्स की जगह पे ए सी अपॉन बी रख देना है, एक्स की जगह पे ए सी अपॉन बी रख के सॉल्व करना है तो टू ए बी सी आ जाएगा answer. Two A B C क्या हो जाएगा, एस का निम्निष्ठ मान या फिर मिनिमम वैल्यू हो जाएगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि x और y की वैल्यू दे रखी है, the tangent is perpendicular to x axis, ठीक है, TANGENT जो है एक्स एक्सिस के परपेंडिकुलर है, ठीक है। तो मान लो ये कोई कर्व जा रहा है, ठीक है, इसकी जो देखो सीधी सीधी बात है, कोई भी कर्व जा रहा है तो उसकी जो TANGENT है हमारी एक्स एक्सिस ये होगी, तो एक्स एक्सिस के परपेंडिकुलर है TANGENT, ठीक है। तो एक्स एक्सिस के परपेंडिकुलर है यानी वाई एक्सिस अगर हमारी ये है तो वाई एक्सिस के पैरेलल होगी ये, और वाई एक्सिस के पैरेलल अगर ये लाइन है तो वाई एक्सिस के पैरेलल अगर ये लाइन है तो ये एंगल तो 90 हो गया, है ना। तो हम कह सकते हैं कि टेन थीटा, थीटा की वैल्यू 90, तो टेन थीटा कितना हो जाता है वन बाय ज़ीरो, ठीक है। तो मेरे पास जो ये कर्व है एक्स और वाई की जो वैल्यू दे रखी है, क्योंकि हम स्लोप ऐसे भी निकाल सकते हैं टेन थीटा से, टेन थीटा से भी हम स्लोप निकाल सकते हैं और इससे भी निकाल सकते हैं। D y by d x कर दो, यहाँ से वाई और एक्स दे रखा है, d y by d x करोगे तो वाई का टी के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएशन ऊपर लिख दिया, टी के रिस्पेक्ट में इसका डिफ्रेंशिएशन नीचे लिख दिया, ठीक है। तो ये तो आ गई कर्व के हिसाब से। उसने कहा है कि जो कर्व की TANGENT है वो एक्स एक्सिस के परपेंडिकुलर है, मतलब ये एंगल तो नाइन्टी, ये हमारी TANGENT है, TANGENT एक्स एक्सिस के साथ अगर 90 डिग्री का एंगल बना रही है, ठीक है, तो स्लोप क्या होगी टेन थीटा यानी टेन नाइन्टी, तो वन बाई जीरो, तो यानी d y by d x यानी ये चीज़ और वन बाई जीरो बराबर होना चाहिए, क्योंकि दोनों की दोनों जो है एक ही चीज़ है, एक की स्लोप दो तरीके से निकाली है। तो यहाँ से ये क्या होगा, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, तो two t into zero zero हो जाएगा, दिस इंटू वन जीरो हो जाए, this into one two t minus one ही रहेगा, तो two t minus one zero आ गया, टी की वैल्यू वन बाई टू आ गई। तो यहाँ पर हमसे यही पूछ रहा था कि टी की वैल्यू क्या होगी, वन बाई टू, यानी सी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। 459 क्वेश्चन भी आपके मतलब का नहीं है, ये सारे के सारे रियल एनालिसिस से रिलेटेड है, रीमन इंटीग्रेबल चैप्टर से, तो ये आपके मतलब के है नहीं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इस क्वेश्चन में कहा है normal to the curve at P x y meets the x axis at G. इसमें कहा है हमसे NORMAL टू द कर्व, मतलब कोई कर्व है, ये रहा कर्व, ठीक है, इसका जो ये NORMAL है, ठीक, NORMAL to the curve P x y x axis को मीट करता है जी पर, तो ये जो NORMAL आ रहा था वो एक्स एक्सिस को जी पॉइंट पर मीट कर गया। ये मैंने डिस्टेंस अगर ए मान ली तो ए जीरो ये पॉइंट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद कह रहा है if the distance of G from origin is, अगर ये जो डिस्टेंस है ए, ये जो डिस्टेंस है ए ओरिजिन से जी तक की डिस्टेंस जो है ट्वाइस डबल किसका, एब्सिसा ऑफ पी, तो ये जो पी है पॉइंट उसके कोऑर्डिनेट मैंने एक्स वाई मान लिए, तो इसका एब्सिसा ये होता है भुज, एब्सिसा अगर ये एक्स है तो इसका डबल है ये वाली डिस्टेंस, तो ए जो है इसका डबल है, ठीक है, तो ए जो है वो इसका डबल है, इक्वल टू टू एक्स है। तो वो कह रहा है कि कर्व कौन सा होगा, इलिप्स होगा, पैराबोला होगा, सर्कल होगा, हाइपरबोला होगा, तो ये हमसे इसमें पूछा जा रहा है। क्वेश्चन को देखो हम कैसे करेंगे। ये हमारा कर्व था, ये पी पॉइंट था, एक्स वाई हमने यहाँ मान लिया और ए जी, ए ये डिस्टेंस थी तो ए जीरो से ये जा रहा था, ठीक है। तो जो ये डिस्टेंस थी वो इस पॉइंट का डबल था, मतलब इस एक्स की वैल्यू का डबल था, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, अगर मैं इस NORMAL की इक्वेशन निकाल लूँ और ये जो NORMAL है ए जीरो पॉइंट से पास हो रहा है तो वहाँ से कुछ हमें मिलेगा, ठीक है। तो NORMAL की इक्वेशन क्या होगी, y माइनस वाई नॉट, मतलब y माइनस ये पॉइंट, पॉइंट के अंदर से y, ठीक है, इज इक्वल्स टू माइनस, जब हम यहाँ स्लोप रखेंगे तो किसकी स्लोप होगी, NORMAL की। NORMAL की स्लोप क्या होती है, minus one upon d y by d x, ठीक है, एक्स माइनस एक्स, ये एक्स वाई जो है वो पॉइंट को डिनोट कर रही है, ये एक्स वाई जो है पॉइंट को डिनोट कर रहे हैं, मतलब ये एक्स वाई तो कोई नंबर है, और जो हम वेरिएबल लेते थे एक्स वाई वो यहाँ कैपिटल वाई कैपिटल एक्स लिख दिया है, ठीक है। अब ये जो NORMAL की इक्वेशन है वो ए जीरो से पास हो रही है, तो वाई की जगह ज़ीरो रखेंगे, एक्स की जगह पे ए, मतलब ये वाई को ज़ीरो रखेंगे, ये एक्स को ए रखेंगे, ठीक है। तो ये आया हमारा कुछ इस तरीके से, ठीक है। माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा तो y into d y by d x is equals to a minus x, या फिर एक्स भी इधर ऐड हो जाएगा तो y x plus y d y by d x is equals to a हो जाएगा, ठीक है। तो मुझे पता चल चुका है ये जो जी पॉइंट है इसमें ए की जो वैल्यू है वो ये हो जाएगी और ये ज़ीरो हो, ठीक है। तो मुझे यहाँ से जी का वैल्यू पता चल गया, जी जो पॉइंट है वो क्या होगा, ठीक है। तो अब एक पॉइंट ये है, एक पॉइंट ये, दोनों के बीच की जो डिस्टेंस होगी, उसने कहा क्या है, ये इक्वेशन दी थी उसने कि ए जो है वो डबल ऑफ एक्स है, मतलब ये वाली डिस्टेंस। तो ओरिजिन से लेकर के ए पॉइंट तक की डिस्टेंस हम कैसे निकाल लेंगे भाई, ओरिजिन से जीरो जीरो से इस पॉइंट की डिस्टेंस, दिस माइनस दिस का whole square, this minus this का होल स्क्वायर और अंडर रूट, ठीक है। तो दिस माइनस दिस यानी इसी का square, zero minus zero zero ही आएगा अंडर रूट। और ये जो वैल्यू होगी वो किसके बराबर होती है, mod of x plus y d y by d x. क्यों मॉड क्यों लिया, क्योंकि स्क्वायर रूट में से कोई चीज़ हटाते हैं तो मॉड ही लेते हैं, और वैसे भी डिस्टेंस को मॉड में ही दिखाएँगे, ठीक है। तो ये वाली जो वैल्यू है ये मेरी ए की वैल्यू है, ओ जी यानी ए है, ए की जो वैल्यू है वो टू एक्स के बराबर है, तो इस वैल्यू को मैंने टू एक्स के बराबर रख दिया। तो ये वैल्यू एक बार पॉजिटिव लेंगे, ये वैल्यू एक बार नेगेटिव लेंगे, ठीक है। तो इसको एक बार पॉजिटिव लेते हैं, इक्वल टू टू एक्स रखेंगे तो y d y by d x equals to x आएगा, तो y d y equal to x d x आएगा। तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि ये वाला बन गया हमारा y d y equal to x d x, या फिर y square upon two equals to x square upon two plus c, या फिर कह सकते हैं y square minus x square equal to two c. तो यहाँ से ये जो इक्वेशन बनी है हाइपरबोला की, हाइपरबोला में क्या होता है, y square minus x square equals to कुछ कॉन्स्टेंट, ठीक है। तो एक बार हाइपरबोला की इक्वेशन आप लोग खुद भी देख लेना, y square minus x square चल रहा है तो ये कौन सी है, हाइपरबोला यानी अतिपरवलय की इक्वेशन। अब उसी तरीके से यहाँ पर बोल रहा है एक बार हमने इसको पॉजिटिव लिया, एक बार इसको नेगेटिव लेते हैं, तो वो नेगेटिव चाहे इधर लगा लो चाहे इधर लगा लो, उसमें कोई दिक्कत है नहीं, ठीक है। ये वाला था इक्वेशन, ठीक है। तो ये x plus y d y by d x is equals to minus two x, इधर लगाओ नेगेटिव या इधर लगा लो, उसमें कोई दिक्कत है नहीं, तो मैंने इधर लगा दिया तो ये आया, ये एक्स इधर चला गया माइनस थ्री एक्स। तो अब y d y by d x is equals to minus three x आ रहा था, डी एक्स को इधर लेके चले गए, दोनों साइड इंटीग्रेशन कर देना है, तो वाई स्क्वायर अपॉन टू इसका क्या आएगा, minus three x square upon two से इधर लेके आएगा इक्वल टू सी। तो ये क्या हो गया, अगर इस थ्री को हटाना चाहते हो तो यहाँ पर इसे नीचे लिख सकते हो, ठीक है। तो y square upon something plus x square upon something is equals to constant है, तो ये किसकी इक्वेशन होती है, ये हमारी इलिप्स की इक्वेशन होती है। तो यानी ये जो हमारा है वो इलिप्स और हाइपरबोला दोनों होगा, क्या होगा, इलिप्स और हाइपरबोला दोनों होगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए और डी दोनों ऑप्शन इसके आंसर होंगे, इलिप्स और हाइपरबोला दोनों ही इसके आंसर हो जाएँगे। क्वेश्चन देखते हैं, स्लोप ऑफ द TANGENT पूछा है, कर्व एक्स और वाई की वैल्यू दे रखी है एक्स इक्वल्स टू वन पर, एक्स इक्वल्स टू वन पर स्लोप ऑफ द TANGENT. अगर एक्स की वैल्यू वन यहाँ रख दोगे तो three t square plus one, ये क्या आएगा, टी की वैल्यू जीरो मिलेगी, ठीक है, तो अगर x की वैल्यू वन यहाँ रख दी जाए तो t की वैल्यू ज़ीरो मिल रही है, ठीक है। X y दे रखा है तो dy by D x ही तो स्लोप होता है, तो dy by D x निकालेंगे, y का differentiation with respect to t करेंगे तो टी थ्री टी स्क्वायर, और इसका विद रिस्पेक्ट टू टी करेंगे तो सिक्स टी इसके नीचे, ठीक है। तो d y by D x हमें मिल गया, ये कितना आया वन बाई टू टी, तो हमें क्या मिला d y by D x की वैल्यू इतना मिल रही है। और जब हम एक्स की वैल्यू वन रख रहे थे तो हमें टी की वैल्यू ज़ीरो मिल रही थी इस इक्वेशन की, एक्स की वैल्यू वन रखी, टी की वैल्यू ज़ीरो मिल रही है, ठीक है। तो t की वैल्यू अगर ज़ीरो रखोगे तो ये क्या मिलेगा ज़ीरो, और ये क्या था d y by D x, तो यहाँ से d y by D x ही वो पूछ रहा था, स्लोप ऑफ TANGENT ही पूछ रहा था, कितना मिल रही है ज़ीरो मिल रही है, तो ए ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है नॉर्मल टू the curve, ये कोई कर्व है y equal to f x है, ठीक है, उसका जो नॉर्मल है थ्री फोर पॉइंट पर, तो ये हमने क्या किया, ये कोई कर्व है, यहाँ कोई थ्री फोर पॉइंट होगा कर्व के ऊपर, उस पर मैंने ये नॉर्मल बना दिया, ये हो गया नॉर्मल। तो ये जो नॉर्मल है एंगल बना रहा है किसके साथ, positive direction of x axis के साथ थ्री पाई बाय फोर। तो ये कोई कर्व था, थ्री फोर यहाँ पॉइंट हो गया, तो ये नॉर्मल आया और ये नॉर्मल ऐसे जा रहा है, ठीक है। तो ये नॉर्मल जो है एक्स एक्सिस की पॉजिटिव डायरेक्शन के साथ इतना एंगल बना रहा है, और ये क्या एंगल दिया उसने three pi by four, three pi by four pi की जगह वन, वन एट्टी रखोगे तो वन थर्टी फाइव भी आप इसको कह सकते हो, ठीक है। तो tan three pi by four वो क्या पूछ रहा है, f dash three, f dash three का मतलब क्या है, एफ डैश का मतलब है स्लोप, और थ्री यानी एक्स की वैल्यू थ्री पर, तो यानी इनडायरेक्टली एफ डैश थ्री कहो या फिर कहो स्लोप जब एक्स की वैल्यू थ्री हो, एक ही बात है, ठीक है। तो ये क्या है स्लोप एक्स की, यही तो होगा स्लोप जब एक्स की वैल्यू थ्री होती है, यही होता है, ठीक है। तो tan three pi by four की वैल्यू क्या होती है, minus tan pi by four, ये आपको आना चाहिए कैसे सॉल्व करते हैं, minus tan pi by four या फिर इसे आप माइनस वन कह सकते हैं। तो स्लोप ऑफ the TANGENT क्या हो जाएगी, किसकी स्लोप पूछी है उसने, देखो एफ डैश थ्री जो होता है वो तो स्लोप ऑफ the TANGENT होता है ना, एफ डैश का मतलब है d y by d x, और एक्स की वैल्यू क्या होनी चाहिए थ्री, यानी slope of the tangent when x equal to three. तो ये जो स्लोप निकली है ये किसकी है, ये तो नॉर्मल की स्लोप है, क्योंकि ये जो लाइन आ रहा था ना, ये लाइन, ये तो हमारा नॉर्मल था, नॉर्मल की स्लोप क्या है tan three pi by four, tan three pi by four मतलब माइनस वन, तो ये स्लोप ऑफ the normal आई है। अगर मुझे नॉर्मल की स्लोप पता चल चुकी है तो माइनस वन अपॉन नॉर्मल की स्लोप करोगे तो ये TANGENT की स्लोप, और TANGENT की स्लोप का मतलब ही क्या है, ये है, यानी इसकी वैल्यू वन हो जाएगी। तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा इसमें डी ऑप्शन वन आंसर इसका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, इस क्वेश्चन में कहा है कि इस कर्व का हमें मैक्सिमम वैल्यू बतानी है। तो अगर इस कर्व की हमें मैक्सिमम वैल्यू बतानी है तो क्या करेंगे, कर्व ये दे रखा था three x square four x plus one, इसको रखेंगे ज़ीरो के बार बराबर, यानी एक बार डिफ्रेंशिएशन करके ज़ीरो के बराबर रख दिया। तो इसको जब आप फैक्टराइज करोगे तो एक्स की वैल्यू वन और वन बाई थ्री मिलेगी, ठीक है। तो वो कह रहा है मैक्सिमम वैल्यू बतानी है, तो एक्स की वैल्यू दो मिली है। अभी क्या करना है, हमारा जो ये था ये कितना आया था, d y by d x इतना आया था, तो अगर d two y by d x square निकालेंगे तो वो आएगा सिक्स एक्स माइनस फोर, कितना आया six x minus four. X की वैल्यू अगर वन रखूँगी तो ये ग्रेटर देन ज़ीरो हो जाएगा, ये ग्रेटर देन ज़ीरो हो जाएगा, तो उस केस में तो हमें मिनिमम मिलेगी, हमें क्या निकालना है मैक्सिमम। और x की वैल्यू अगर वन बाई थ्री रखूँगी तो six by three minus four ये आएगा टू माइनस फोर यानी कि लेस देन ज़ीरो, तो यानी x की वैल्यू वन बाई थ्री पर एफ डबल डैश एक्स या फिर double differentiation less than zero मिल रहा है, तो अब क्या होगा मैक्सिमम वैल्यू होगी। तो x equals to one by three पर क्या होगा मैक्सिमम होगा ये, तो x की जगह पे वन बाई थ्री पुट करना और यहाँ से हमें वैल्यू मिल जाएगी। ठीक है, तो x की जगह पे वन बाई थ्री पुट कर दिया तो ये हो गया one by twenty seven minus two by nine plus one by three plus six. इस चीज़ को सॉल्व करोगे तो आंसर आएगा आपका one sixty six by twenty seven. ठीक है, तो यहाँ से आपका आंसर हो जाएगा one sixty six by twenty seven, twenty seven into six, या फिर इसे करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ी, four by twenty seven plus six आ रहा था तो ज़रूर नहीं ये करो क्योंकि ऑप्शन में लिखा हुआ कुछ इस तरीके से है, तो इस चीज़ को मतलब six four by twenty seven है ना, इसे आप six plus four by twenty seven करके लिख सकते हो या फिर four by twenty seven plus six. तो यहाँ से हमें पता चल गया, यहीं से पता चल गया था कि ऑप्शन हमारा सी आंसर इसका करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें कह रहा है कि ग्रेटेस्ट वैल्यू इसकी बतानी है, तो अगर ग्रेटेस्ट वैल्यू बतानी है तो पहले तो जो मॉड के अंदर ये दे रखा है x माइनस थ्री को हम ज़ीरो के बराबर रखेंगे तो यहाँ से हमें क्या मिल जाएगा, x की वैल्यू थ्री मिलेगी। ठीक है, x की वैल्यू हमें क्या मिलेगी थ्री। ठीक, तो जब x minus three greater than zero होगा, x minus three की वैल्यू अगर पॉजिटिव रखोगे तो फाइव माइनस थ्री ये ऐसे हो जाएगा। अगर हम देखो five minus mod x minus three ये दे रखा है हमें फंक्शन, ठीक है, तो अगर x की वैल्यू ग्रेटर देन थ्री है या फिर ऐसे मान लो x minus three जो है ग्रेटर देन ज़ीरो है, तो that means ये चीज़ पॉजिटिव है, तो ये फंक्शन क्या हो जाएगा five minus x minus three यानी फाइव माइनस एक्स थ्री यानी एट माइनस एक्स। तो जब हम x की वैल्यू ग्रेटर देन थ्री ले रहे हैं या फिर x minus three, x minus three greater than zero, या फिर आप कह सकते हो कि x ग्रेटर देन थ्री अगर हम ले रहे हैं तो ये जो इक्वेशन हो जाती है वो ये हो जाती है एट माइनस एक्स। तो ये क्या है y इक्वल टू, तो हमने क्या किया यहाँ पर y is equals to eight minus x, ये कब है जब x ग्रेटर देन थ्री है, तो x की वैल्यू थ्री से बड़ी रखोगे, फोर रखोगे तो फोर ही मिलेगा। तो x की वैल्यू अगर आप फोर रखते हो तो y की वैल्यू फोर, ये वाला पॉइंट मिल गया, ये मिला फोर फोर। मुझे लाइन बनानी है, लाइन बनाने के लिए दो पॉइंट तो चाहिए ही होता है। तो x की वैल्यू अगर फाइव रखूँ तो y की थ्री आएगी, x की वैल्यू फाइव रखूँ तो y की थ्री यहाँ मिल रही है, तो यानी ये दो पॉइंट मुझे मिल गए, मैंने इनको मिला दिया और फिर इसे इधर भी कर दिया, इधर भी आगे बढ़ा दिया। ठीक है, तो ये मेरी एक लाइन तो बन गई। ये लाइन तब बनी है जब ये x की वैल्यू थोड़ी सी तिरछी बन गई है, इसे ध्यान रखना, यहाँ पर थ्री है। ठीक है, तो x की वैल्यू जब थ्री से बड़ी रखूँगी तो लाइन कुछ इस तरीके से बन के आएगा ग्राफ उसी का ही। ठीक है, अब वो कहता है जब इसी में ही अगर x minus three less than zero कर दिया जाए तो यानी ये चीज़ negative, five minus x minus three, x minus three negative है तो ये पॉजिटिव प्लस हो जाएगा, तो फाइव ये हो जाएगा x minus x plus two, ठीक है, तो एक्स प्लस टू हो गया जब x is less than three. इसका मतलब क्या है, x minus three less than zero, x is less than three ही तो है, तो x is less than three है तो टू प्लस एक्स हो रहा है, तो अब क्या हुआ, y equal to two plus x हो जा रहा है। तो x की वैल्यू थ्री से छोटी रखनी है तो ज़ीरो रख दो, x की वैल्यू ज़ीरो रखोगे तो वाई टू मिलेगा, x की वैल्यू ज़ीरो रखोगे तो वाई टू, एक तो पॉइंट ये मिल गया, ठीक है। और अगर x की वैल्यू थ्री से छोटी रखनी है, वन रखोगे तो कितना मिलेगा, थ्री मिलेगा। X की वैल्यू वन रखोगे तो थ्री, मतलब ये दो पॉइंट मिल गए, तो इनको मिलाया और फिर इसे आगे भी बढ़ा दिया, आगे भी बढ़ा दिया, तो यहाँ पर, यहाँ पर ये इस पॉइंट पर कट कर रहे हैं, ठीक है। तो पूछ क्या रहा था, मतलब जो हमें ग्राफ दे रखा था, सॉरी जो हमें ये दे रखा था उसका मैंने क्या कर दिया, ग्राफ बना लिया, ठीक है, ये बन गया हमारा ग्राफ। पूछ क्या रहा है, ग्रेटेस्ट वैल्यू बतानी है, तो आप देख सकते हो ग्राफ हमारा कौन सा है, जब x की वैल्यू लेस देन थ्री है तो ये जा रहा है ग्राफ यहाँ तक, और जब x की वैल्यू ग्रेटर देन थ्री है तो ये आ रहा है, तो मैक्सिमम तो यही है जहाँ पर दोनों का इंटरसेक्शन पॉइंट मिल रहा है, है ना। तो मैक्सिमम वैल्यू यहाँ पे क्या मिल रही है, अगर इधर देखोगे तो मैक्सिमम वैल्यू जो हमारे फंक्शन की वैल्यू होती है वो y वाली वैल्यू होती है, तो कितने पे आ रही है, फाइव पर आ रही है, तो इसकी जो मैक्सिमम वैल्यू हो जाएगी वो हमारी क्या हो जाएगी, फाइव हो जाएगी, ठीक है। वैसे तो ये ग्राफ से पता चल जाएगा, नहीं पता चल रहा है तो हमें इतना तो पता चला है कि दोनों की दोनों यहाँ कट कर रहे हैं, तो हमें देखना है कि दोनों कहाँ पर कट करेंगे, दोनों की दोनों क्या कर रहे हैं, कट, ठीक है। तो हमारे पास जो इक्वेशन था ये था जब x is less than three था और ये तब था जब x is greater than three था, तो दोनों की दोनों जब कट कर रहे हैं, मतलब ये वाली लाइन ये वाली लाइन, तो एक तो ऐसा पॉइंट है जहाँ पर दोनों बराबर वैल्यू दे रहे हैं, है ना। तो दोनों को बराबर कर दिया, दोनों को बराबर करके जैसे इस पोर्शन को सॉल्व करोगे x की वैल्यू थ्री मिलेगी और x की वैल्यू थ्री मिलती है तो दोनों में से किसी में भी रख दो, x की वैल्यू थ्री मिलेगी, यहाँ भी फाइव, यहाँ थ्री रखोगे, यहाँ भी फाइव, तो चाहे यहाँ इक्वल लगाओ चाहे यहाँ पर इक्वल लगाओ, ठीक है। तो x क्या मिल जाती है, y की वैल्यू फाइव, तो यहाँ पर ये इसकी वैल्यू मैक्सिमम हो जाएगी। तो ये हमारा ऐसे था कर मैक्सिमम वैल्यू यहाँ पर है, जो कि कॉरस्पॉन्डिंग इधर देख लेना है, x की वैल्यू थ्री के कॉरस्पॉन्डिंग ये पॉइंट और इधर फाइव, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा इसका फाइव, आंसर जो हो जाएगा इसका मैक्सिमम वैल्यू क्या हो जाएगी इसकी फाइव हो जाएगी। या फिर इस चीज़ को हम सिंपल छोटे से तरीके से अगर देखना चाहें तो ऐसे भी इसे देख सकते थे कि भाई अगर हमें ये चीज़ दे रखी है, अगर फाइव माइनस एक्स है, ऐ वही मान लो कुछ भी, तो ये जो x है अगर मैं इसे सबसे छोटा कर दूंगी तभी तो ये मैक्सिमम मिलेगा, है ना। अगर मैं इसको सबसे छोटा कर दूंगी तभी तो ये चीज़ मैक्सिमम मिलती है। इसे एक्स स्क्वायर लिख लो थोड़ी देर के लिए। अब एक्स स्क्वायर जो होता है इसकी मिनिमम वैल्यू हमेशा ज़ीरो होती है, क्योंकि किसी भी चीज़ का आप स्क्वायर करोगे, अगर नेगेटिव भी रखोगे तो उसका स्क्वायर, अगर यहाँ माइनस वन रखोगे तो उसका स्क्वायर भी क्या आएगा, प्लस वन ही आएगा, ठीक है। अगर मुझे फाइव माइनस समथिंग वो चीज़ जो है किसी चीज़ का स्क्वायर है ये, तो अगर मुझे इस चीज़ की मैक्सिमम वैल्यू निकालनी है तो इसको मुझे ज़ीरो ही करना पड़ेगा, ठीक है। मतलब इसकी मिनिमम वैल्यू कहने का मतलब ये है कि फाइव माइनस एक्स स्क्वायर है, अगर मुझे इस चीज़ की मैक्सिमम वैल्यू चाहिए तो मुझे इस, इसमें से कम से कम वैल्यू घटानी पड़ेगी और इसकी कम से कम वैल्यू ज़ीरो, तो यानी फाइव माइनस ज़ीरो करूँगी तो क्या आएगा, मैक्सिमम वैल्यू फाइव आ जाएगी। यही काम इसमें, बस यहाँ पे क्या है, मॉड लिखा हुआ है, यहाँ पे क्या है, मॉड। तो मॉड की वैल्यू कभी भी नेगेटिव तो होती नहीं है, है ना। अब ये मत कहना कि आपने तो माइनस एक्स माइनस थ्री लिखा था, वो तब था जब एक्स की वैल्यू लेस देन थ्री है, तो एक्स से थ्री से छोटी कोई भी वैल्यू रखोगे, यहाँ पे रख दो आप ज़ीरो, तो ये पॉजिटिव ही बन जाता है। एक्स से छोट थ्री से छोटी वन रखोगे, वन तो माइनस टू इंटू माइनस, तो ये फिर पॉजिटिव ही बनता है। तो वो एक्स लेस देन थ्री, जब एक्स खुद थ्री से छोटा है तब x minus three minus x minus three positive, मतलब ये चीज़ पॉजिटिव। तो इसका मतलब है इसकी अगर मुझे मैक्सिमम वैल्यू निकालनी है ना, तो ये चीज़ क्या होनी चाहिए, मिनिमम, और ये मिनिमम तभी हो सकता है जब ये ज़ीरो होगा। ये मिनिमम अगर आप यहाँ पर माइनस वन रखोगे तब भी ये minus one minus one minus three mod के बाहर आकर के फोर बन जाएगा। तो इसमें चाहे नेगेटिव रखो एक्स की वैल्यू चाहे पॉजिटिव, ये तो हमेशा मॉड के बाहर आते ही पॉजिटिव ही बनना है। तो यानी इसकी जो मिनिमम वैल्यू होगी वो ज़ीरो होगी। और पाँच में से कुछ घटाना चाहते हो तो कम से कम घटाओ ताकि उस चीज़ पूरे की मैक्सिमम वैल्यू मिले। तो यानी पाँच मैक्सिमम वैल्यू होगी जब आप इसको ज़ीरो रख दोगे। तो डायरेक्ट भी आप इस चीज़ को कर सकते हो, कुछ करने की ज़रूरत भी नहीं है कि ये चीज़ क्या होगी, इसको हम कम से कम रखेंगे, कुछ भी हो ऐसा फाइव माइनस मॉड एक्स भी रख दो तो ये चीज़ क्या होनी चाहिए, कम से कम कब हो सकती है, जब इसको जीरो रखोगे तो मैक्सिमम वैल्यू पूरे की पाँच हो जाएगी। मॉड के अंदर x minus three x plus four कुछ भी लिख दे, वो हमेशा क्या देखना है कि इसकी मैक्सिमम किसी भी नंबर में से कुछ घटा रहे हो तो उसकी मैक्सिमम वैल्यू क्या हो जाएगी, वही नंबर हो जाता है अगर कुछ घटा रहे हो और वो वेरिएबल है तो, ठीक है। उसको ज़ीरो रख दो, ये फाइव आ गया तो मैक्सिमम वैल्यू क्या हो जाएगी इसकी, फाइव हो जाएगी।